हलो दोस्तों नमसका स्ट्रीय अकाल अधाब मैं शेषांग शेह खर सिंग आप सबको वेलकम करते हूं अपने चैनल गोराइड दोस्तों आज हम जा रहे हैं जैसा कि टाइटल देखके आप समझी कहा होंगे कि मैं क्या काम करवाने जा रहा हूँ तो आज हम जा रहे हैं स्नो चेन बनवाने अपने हिमाले न अपने चेतक के लिए जिसको कि हम दोडाएंगे स्नो में तो अभी तक तो आप समझी क्या होंगे कि कहां जा रहा है आपका भाई शेशांक समझ गए ना तो कॉमेंट करके बताए कि कहां जा रहा हूं है तो लंबी राइड मंबई से वहां तक जाने में भी डिस्टेंस अच्छी खासी मुझे कवर करनी है और फिर वहां भी जाने के बाद अच्छी खासी डिस्टेंस कवर होगी खुबसूरत नजारे भी आपको मैंने सो मैंने लिया है 45 फीट जिसका की प्राइज हुआ है 1100 रुपया प्रस और भी साही चीजे लेनी है वह लेकिन कहीं और भी लगव यहां मिला नहीं तो लेट्सी वह काम बिलता है तो यहां जे लेकर चलेंगे हम टॉप गेर कस्टम मेरा रोड और वहां पर करवाएं चलिए अभी डलवाना है मुझे सोने से महंगा पेट्रोल फ्यूल जो कि अभी मुंबई में 97 के आसपास हो चुका है प्राइस हाँ पता नहीं कब तक कहां तक पहुंचेगा यह पेट्रोल का प्राइस ओमाइग गॉड पेट्रोल का प्राइस हो गया 97 रुपीज 43 पैसे हाँ 5.13 लिटर पिट्रोल गया है पांसो में है यह है तोसी भाई का टॉप गिर कस्टम नमबर इदर डिस्क्रिप्शन भी मैंने डाल दिया है और यह बाइक की मोडिफिकेशन चल रही है और यह सामने भाई साब जो है वही है चलिए चेन का काम करवाते है इस नोचेन का काम शुरू हो चुका है तो अभी इंच टेप से लंबाई नापा जा रहा है इसका छे फ तो यह जो आप चेन देख रहे हो ना यह यह कटिंग होई है फ्रंट टायर के लिए तो यह जो है इसकी लंबाई जो है यह पूरी छे फीट है तो एक छे फीट दूसरा वाला छे फीट और इसके साथ बीच में जो यहां से जोड़ेंगे इसको जो कनेक्ट करेगा वो है सा 12 हम लगाएंगे पूरा यहां से लेकर के यहां तक जब लगेगा तो इसमें 12 पीसेज लगेंगे 7.5 इंच के और वो तयार हो चुका है दिखा जाए तो आपको यह 7.5 इंच का है और 7.5 इंच के एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ कड़ी भी है तो इसको हम जो है है ऐसे ऐसे कनेक्ट करते जाएंगे यह जो है ना ऐसे एफ दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौदास इगारा यहां तक लगेगा छे छोड़ के डालना है चट्थे में डालना है पांच के बाद चपार आइस तो गाइस देखो यह खुला हुआ था इसको फोल करके तब इसमें डाला गिया अब इसको कि करवा था अब आएए अब आए अब यह जो आए यह बनके तयार हो चुका है दिख रहा है तो यह पूरा हमारा स्नो चेन आगे वाले पहिये के लिए फ्रंट टायर के लिए रेडी हो चुका है तो अब इसको चलके फिटिंग करवाते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसा लगता है हमारा टायर इसको लगने के बाद अज़ आपको कि यहां से जोड़ है तो यहां हमने 12 कटिन किया थे लेकिन हमारा 11 ही फिट हुआ यहे फिट हैं मैं यहां यहां फिट थे अद्नाश के रहा है 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 इधर 6 और सेम इसके सामने भी 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो छेचे पे हमने किया हल आप हमेशा ध्यान दखे कि यह जो है ना सेम होना चाहिए इसका एंगल जो बोल सकते हो या जो डिस्टेंस है यहां से यहां का जो डिस्टेंस है वो बिल्कुल बराबर होना चाहिए तो वो ध्यान दे करके आप करवाईएगा अब इसमें यह जो आपको दिख रहा है यह आपको कहीं भी डी कैथलोन होगा वहाँ भी मिल जाएगा आपको या फिर कोई भी अच्छा हार्डवेर का दुकान होगा वहाँ भी आपको यह मिल जाएगा तो यह देखा देता हम एक एसा हो ला यह जो है ना ऐसा आपके पास होना चाहिए तो यह जो है अभी इसमें हम लोग लगाएंगे यहां लगेगा और एक यहां लगेगा यह लगने के बाद इसको जब हम ओपन करेंगे इसको खोलेंगे ऐसे तेख रोग यह खुलेगा और यह जो खुलने के बाद उधर सब्सक्राइब की चक्के में जब लगाएंगे तो गाइज अभी फिटिंग तयार हो चिकी है तो अभी ठीक भाई लगा रहे है काफी का तौसीफ भाई मैं बार बार भूल जाता हूं तौसीफ भाई है अब टौसीफ पिटिंग भाईब का तौसीफ ढुतने के वे साली हो शवेश प्रेश की तौसीफ भाईब मैं तौसीफ टौसीफ मैं मैं उड़ी तृस को क्याया मैं कुप पारे सराइब करें क्यान पार्प tet रपियन मैं बैसा एक्याम हो मैं क्यां इप नियुक्त परफूल तो गाइस यह देख रहो यह स्प्रिंग लगाया जा रहा है इसको टाइट करने के लिए दोनों तरफ से जो है जंजिर सिक्कट जो है वो टाइट हो जाए तो इसके लिए यह वाला मैंने लिया है इसमें एक वील में चार लगेंगे और यह आप एक्टिवा का जागा बोलो क जो साइड स्टैन आता है उसका श्प्रिंग चाहिए वह ले लेना अब देख सकते हो भाई एक यहां लगा है एक स्प्रिंग यहां लगा हुआ है और एक यहां कि बल्कुल टाइट हो चुका है एव भी कि चली आप रियर टार का काम करते हैं प्राइज आदेो भाई का बड़्डे भी है, जिन्मन वनने आयाए था तो इनका आज बड़्डे था तो आज हम सोच रहे हैं के कट लिए जाया जाए जैन्मन वनने का सथ अ ये तो तो ले गया है लेया रहा हुआ ये तो ले काम तो ले गया है एक जदे करहे है और शिर्द ले terइन को सिफिक्षल घष पुलाए गया है ए्टो बॉल से बुजानी होना ऐसा वाजा रहा है क Eden दोल्डी अरे तोल्रा आव मुश्म अंदा нам मुझे स्वड़ हएप बारददे तूपयद्टयोण हएप बारदे तूपय भारे तूपयद्टयोण हएप बारदे दिर्दे देव्हाई हभी बार्दे तूपयर कॉपय तूपय जिए आप देख रहे हो, क्या बोलते हम इसको जो देख रहे हो 41-hhhh- एतेच कर रहे हैं धाने संपने edho साहिते हैं दसक्ति हैं 1.50 शो कुरीखे के हम देखे जीकिते हैं र इसको थे उसने, तो 6 वाले नो हो दिखने एक फिट लग रहा है उसमें ये 7-70 इंच क्था था इसमें 1.5 inch को पीच में और भी तो रहा है कर चलह मुझ धिक्त ले को चल्ने में कि ज Ugh बरफ के लिए अज रह कुटे में जाए है बाद लगाथ लगाथ बाद लगाथ यहाँ बेल्डिंग बेल्डिंग हो रहा है जो जो हमने यह जुआंट की है ना जुआंट करने में आप हुजा सब्सक्राइब पता है यहां पर कट करना पड़ाता है तब ही इसके अंदर जाता है तो उसको अब वेल्डिंग करके यह देखो देख रहा है यह जगा पुला हुआ है नमो जो जिस यूटूबर का मैंने वीडियो देखा था देखकर । मैंने यह सोचा खुद से लिस्टूबर । उस यूटूबर काναम है griding Gauraur griding Gauraur so thank you so much Gauraur that you say we can create a snow chin on the way you might a phải your Himalayan जाए हिंद और प्लीस से गोल जाए